हेलो दोस्तों, आप सभी को पता है कि कोरोना ने किस तरह पूरी दुनिया को रुला रखी है और इसी संदर्भ में WHO तथा अन्य हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट के अनुसार कोरोना वायरस ने इकसठ दिनों में एक लाख जनसंख्या तथा 11 दिनों में संक्रमणों की संख्या लगभग दोगुनी हो गई और अगले चार दिनों में तीन गुनी हो गई। भारतीय रिपोर्ट के अनुसार भारत में कोरोना से पीड़ितों की संख्या अब तक 500 हो चुकी है, जिसमें से 10 की मौत हो चुकी है। और इस तरह कोरोना ने लगभग 100 से भी अधिक देशों को अपनी चपेट में ले लिया। भारत में पहला मरीज केरला और फिर मुंबई, दिल्ली, यूपी, पंजाब और लगभग भारत के सभी राज्यों में फैल गई। इस संदर्भ में मोदी जी के संबोधन में एक दिन की जनता कर्फ्यू भी हुआ, परंतु अभी अभी ताज़ा खबरों से पता चला है कि 24 मार्च की रात 12 बजे से पूरे देश में लॉकडाउन हो जाएगी और यह 21 दिनों तक रह सकती है। जिस तरह महामारी आग की तरफ़ फैल रही है, जिस तरह महामारी आग की तरफ़ फैल रही है 21 दिनों तक लॉकडाउन करना भी सही है। मैं और पूरे देशवासियों को मोदी जी की इस पहल को समर्थन करने की गुजारिश करता हूँ। मुझे पता है, मुझे पता है कि दोस्तों, देश में कोने कोने में भारतीय बसे हुए हैं और इन 21 दिनों में शायद खाने पीने की समस्या भी आ सकती है, महँगाई बढ़ सकती है, संतुलन बिगड़ सकता है, परंतु अपनी बुद्धि से काम ले और शांति का माहौल बनाए रखें। और मैं आपके सामने चंद लाइनें पेश करता हूँ कि थम जाओ 21 दिनों के लिए अपने घरों में, थम जाओ 21 दिनों के लिए अपने घरों में, भारतीय राष्ट्रवाद की भावना है हर बच्चों और हर बूढ़ों में। हिम्मत रखो, सामना तो करेंगे, हिम्मत रखो, सामना तो करेंगे, कोरोना हो या हो कोई आफत, हम साथ मिलकर लड़ेंगे। और दोस्तों, आप आ, अपनी सेफ्टी की सुविधा रखें और आ, अपने घर से, अपने घरों से बाहर ना निकले, रोड पे ना निकले और अपने एन नाइन्टी फाइव मास्क का हो सके तो इस्तेमाल करें और आ, लोगों से हैंडशेक ना करें, सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें और आ, आप सभी को 21 दिनों तक घर से किसी भी हालत में बाहर नहीं निकलना है। आपका बस एक ही काम है और एक ही काम है और एक ही काम है कि आपका कोई काम नहीं है, आपको सिर्फ घर में रहना है।